आज हम explain करने वाले एक comedy romance movie को, जिसका नाम है Bad Teacher, जिसे साल 2011 में release किया गया था, जिसे direct किया है Jack Kasdan ने, और बात करें इसके IMDV rating के बारे में जो है 5.6 out of 10 star, movie के start होते ही हम एक teacher को देखते हैं, जिसका नाम Elizabeth होता है, उसे drugs लेना और सराप पीना बहुत ज़्यादा पसंद है, Elizabeth इसलिए वह teacher का job छोड़ कर जा रही थी, school के सभी teacher Elizabeth को बिदा करते हैं, जब वो अपने boyfriend के घर पहुंचती है, बहां उसके mom मिलती है, और वो शादी के लिए मना कर देती है, क्योंकि उन्हें पता चल चुका है, वह उनके बेटे से नहीं, उसकी दॉलर से प्यार करती है, Elizabeth Elizabeth को अपने boyfriend के बद्दे के बारे में भी पता नहीं होता, जिससे वो और ज़्यादा गुस्सा होका शादी को तोड़ देते हैं, और फिर तीन महीने बाद, जब Elizabeth के सारे पैसे खत्म हो जाते हैं, तो वो फिर से उसी school को जाइन करती है, लंच टाइम में Elizabeth टीचर लीन के इसी बज़े से उसकी नीन भी पूरी नहीं हो पाती, और अगले दिन student को पढ़ाने की जगा movie चला कर सो जाती है, और लंच टाइम में उसके पास जिम टीचर रसेल आता है, जो उसे लाइक करता है, लेकिन रसेल अमीर नहीं था, इसलिए Elizabeth उसे भाव नहीं देती, फिर हम इसकौर्ट नाम के एक टीचर पर पढ़ती है, जो कुछ ही दिनों तक पढ़ाने आया था, और बह काफी अमीर भी था, Elizabeth उसे बात करती है, और जान लेती है कि वो अभी सिंगल है, लेकिन उसकी बुरी तरह जल जाती है, जब स्कौर्ट अपनी X की फोटो उसे दिखाता है उसका फिगर काफी संदर था, Elizabeth उसे पटाने के लिए अपने बुब्स की सरजरी करवाने की सूचती है, जब वो डॉक्टर के पास जाती है, तब उसे पता चलता है सरजरी के लिए उसे करील 9,000 डॉलर चुकाने होंगे, जो उसके पास नहीं थे, फिर वो कई फ्रेंड से पैसे उधार मांगती है, लेकिन कोई भी उसे पैसे नहीं देता, फिर उसे पता चलता है कि उनकी स्कूल के टीम एक कार वाश करने जा रही है, जिससे उन्हें पिछली बार 6,000 डॉलर मिले थे, लेकिन उनकी इस टीम को एमी लीड कर रही थी, फिर Elizabeth प्रिंसपल के पास जा करते हैं, और वो उन पैसों में से कुछ पैसे चुरा लेती है, लेकिन ऐसा करते देख, एमी उसको देख लेती है, और वो प्रिंसपल के पास जाकर उन्हें सब बता देती है, लेकि प्रिंसपल उस पर विसपास नहीं करता, क्योंकि Elizabeth ने उन्हें 7,000 डॉलर दिये थे, जो एमी का प्लान फेल हो जाता है, स्कॉर्ट कहता है, मुझे अच्छा लगता है, जब लोग अपनी एज को बढ़ता देख, अपनी बोडी की मेंटेन करना नहीं बूलते, और कुछ दिन बाद, Elizabeth काफी खुश नजर आती है, उसे स्टुडेंट्स के पैरेंट्स की तरफ से ए लेकिन फिर भी बार-बार स्कॉर्ट को पटाने के लिए अलग-अलग तरीके ढूंती रहती है, और फिर एक दिन, Elizabeth अपने स्टुडेंट गेरेल्ट के इनवाइट करने पर उसके घर जाती है, तो गेरेल्ट उसे बताता है, वह अपनी क्लासमेट रोजी को लाइक करता है, और काफी जल्दी उसे पिरपोस भी करेने वाला है, लेकिन यहाँ उसे Elizabeth समझाती है, कि तुम उस लड़की का पीचा छोड़ दो, वो तुमें लाइक करने वाली नहीं है, Elizabeth उसे ये सब इसलिए बता रही थी, क्योंकि स्कूल टाइम में वो भी रोजी की तरह हुआ करती थ जो गेरेल्ट जैसे चोमू लड़कों को भाव नहीं देती थी, फिर हम देखते हैं, स्कूल सभी टीचर को अपनी बार पाटी में इंबाइट करता है, लेकिन बहाँ Elizabeth को काफी बुरा लगता है, क्योंकि स्कूल एमी के लिए गाना गाता है, इसलिए गुसा होकर बहाँ से चली जाती है, और फिर हम देखते हैं Elizabeth को पता चलता है, कि कुछ दिन बाद पूरी स्टेट में एक एक एक्जाम होने वाला है, और जिस टीचर के स्टुडेंट एक्जाम में टॉप करेंगे, उसे $5,700 मिलेंगे, बहाँ टॉप करने के लिए अपने स्टुडेंट को गाइ यूज करती है, और बड़ी चालाकी से उस प्रोफेसर की ड्रिंक में कुछ मिला देती है, जिससे वो बिहोश हो जाता है, और फिर वो बहाँ से स्टेट एक्जाम के पेपर चुरा कर ले आती है, जिसके बाद Elizabeth के सभी स्टुडेंट्स टॉप करते हैं, और उसे प्राइज जा पाती, एमी को पता चलता है, Elizabeth ने ही ये सब किया है, उसके साथ बदला लेने के लिए बहे अपने classroom का desk, उसके classroom desk के साथ बदल देती है, जब एमी Elizabeth के desk को open करती है, तो उसमें उसे state exam के paper मिलते हैं, जो उसने चुराए थे, बहे समझ जाती है Elizabeth के students ने टॉप कैसे किया, एमी इसके बारे में principal को बताती है, principal भी जान के काफी गुस्सा थे, भे Elizabeth को सजा दिलाना चाहते थे, लेकिन इसके लिए उन्हें उस professor के statement की जरूरत थी, तबी एमी उसके पास जाती है, और उसे किसी तरह convince कर लेती है, दूसरी तरफ Elizabeth स्कॉर्ट को manipulate करके उसके साथ sex करके एमी को बताती है, ताकि उसे लगे स्कॉर्ट ने उसे दोका दिया है, और अगले दिन गेरेल्ट सभी के सामने रोजी को poem सुना कर propose करता है, लेकिन रोजी उसे like नहीं करती थी, इसलिए बहे सभी के सामने उसका मजाग बना देती है, Elizabeth और रसेल भी ये सब देख रहे थे, Elizabeth गिल्टी फिल करती है, क्योंकि बहे वी रसेल के साथ ऐसा ही कर रही थी, और फिर Elizabeth गेरेल्ट को सभी के सामने हीरो बनाने के लिए उसे अपनी ब्रा देती है, और सभी को बताती है, उसने गेरेल्ट को एक सीनिय लड़की के साथ पकड़ा है, सभी इस बात को जूट समझ करते हैं, तबी गेरेल्ट ब्रा निकालकर सभी को दिखाता है, इसके बात सभी उसकी तारीफ करते हैं, और उसके फ्रेंड बन जाते हैं, लेकिन तभी एमी आकर सबके सामने उसका पद्दा फास कर देती है, कि कैसे उसने अपने स्टुडेंट को स्टेट में टॉप कर बा कि एमी ने उसे चेंज किया है, फिर वह उस प्रिंसपल के पास जाती है, बहां प्रॉफेसर आता है और एलीजबेत को इनुसेंट बता कर चला जाता है, इसके बात एलीजबेत प्रिंसभल को बताती है, इसकूल में कुछ तीचर्स ड्रुक्स लेते हैं, तो उनकी तलाशी लेनी चाहिए क्योंकि एलीजबेट के डैस्क में ड्रक्स होते हैं और एमी ने उने एक्सचेंज किया था फिर चेकिंग के दोरान बहर फस जाती है एमी सब को बताने की कोशिश करती है कि बहर ड्रक्स उसके नहीं है लेकिन कोई भी उसकी बात पर बिस्वास नहीं करता उसे वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में